नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत। और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर फिर वही दिल लाया हूं, यानी कि सबसे बड़ी आज की तारीख में जो प्रॉब्लम है, मैंने अब तक जो अनुभव किया है, शीघ्र पतन की प्रॉब्लम सबसे ज्यादा है। पेनिस छोटा बड़ा ये तो फिर भी, बाकी शीघ्र पतन की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है। और इसका एक ही कारण है कि वीर्य का पतला हो जाना। और वीर्य जब भी पतला होता है कि या तो आदमी अपने कुकर्म से उसका नाश करता है, अथवा नशा करता है, अथवा गलत खान पान रहता है, अथवा पोषक तत्व खाने को शरीर को नहीं मिलता। इस वजह से वीर्य पतला हो जाता है। मेहनत कोई ज्यादा करता है, खुराक कम मिलती है, कई ऐसे अनेक कारण होते हैं जिसकी वजह से वीर्य पतला हो जाता है। या कोई बड़ी बीमारी के बाद, अथवा कोई एलोपैथिक गोली खाने के बाद, अथवा कोई किसी वजह से वीर्य जब पतला होता है तो वो आदमी को संभोग करते ही निकल जाता है, यानी कि स्त्री संतुष्ट नहीं होती और आदमी को लज्जित होना पड़ता है। तो मैं आज जो आपको नुस्खा दे रहा हूं, ये नुस्खा मैं पहले से क्षमा मांगता हूं आपसे। देखिए, नुस्खे में सस्ता महंगा नहीं देखना। ये नुस्खा मैंने बहुत पुरानी किताब से निकाला है। जिनकी शक्ति हो वो बना लो, और जिनकी नहीं शक्ति हो तो उनके लिए मैंने बहुत घरेलू प्रयोग दिए हैं, वो उनको बना करके लाभ उठाएं। नुस्खा तो नुस्खा ही है। मैं सबसे पहले मैंने कागज पे लिखा है, अगर आप लिख सकते हैं तो मैं एक मिनट रोकूंगा। इसके कंटेंट्स लिख लें और इसके ग्राम लिख लें। देखिए, ये ये पूरी स्लाइड ये मैंने आपके सामने कर दी है, आप आराम से ये लिख लीजिए। अब देखिए, हमारे पास जो साधन हैं हम वो ही काम लेंगे। मेरे ख्याल से आपने लिख लिया होगा। हाँ, मैं इसको कंटेंट एक बार आपको बोल करके बताता हूं। स्वर्ण बंग 12 ग्राम, स्वर्ण माक्षिक भस्म 12 ग्राम, त्रिधातु भस्म 12 ग्राम, शुद्ध हिंगलू 5 ग्राम, सत शिलाजीत 35 ग्राम, सिद्ध मकरध्वज 18 ग्राम, कस्तूरी 5 ग्राम, केसर 5 ग्राम, अंबर 5 ग्राम, शुद्ध कुचला 5 ग्राम, अहिफेन यानी कि अफीम 5 ग्राम और अकर करा 12 ग्राम। मैं एक बार और बोल देता हूं।
स्वर्ण बंग बारह ग्राम, स्वर्ण माक्षिक भस्म बारह ग्राम, त्रिधातु भस्म बारह ग्राम, शुद्ध हिंगलू पाँच ग्राम, सत शिलाजीत पैंतीस ग्राम, सिद्ध मकरध्वज अठारह ग्राम, कस्तूरी पाँच ग्राम, केसर पाँच ग्राम, अंबर पाँच ग्राम, शुद्ध कुचला पाँच ग्राम, अहिफेन पाँच ग्राम। अहिफेन का मतलब अफीम से और अकर करा बारह ग्राम तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। कुल बारह कंटेंट्स हैं और इसका नाम है शीघ्र पतन नाशक। इस नुस्खे का नाम है शीघ्र पतन का नाशक। हमने आज तक भी कभी ये शब्द प्रयोग में नहीं लिया कि नाश करता है इस बीमारी का। ये पहली बार मैं ले रहा हूँ कि शीघ्र पतन नाशक, यानी कि शीघ्र पतन का ये नुस्खा नाश करेगा, इसमें कोई दो राय नहीं, मैं गारंटी लेता हूँ इस बात की। अगर इस तरह से, अब मैं आपको इसको बनाने की विधि थोड़ी मैं आपको समझा दूँ, जब भी काम चलेगा। ये कंटेंट्स मैंने आपके सामने कर दिए, क्योंकि बहुत मेरे भाई कहते हैं, मेरे बेटे कहते हैं कि हमें समझ में नहीं आया, तो अब क्या करें, जैसा भी बनाए। अब इसको बनाने की विधि मैं आपको खूब ध्यान से सुनिएगा, मैं दो बार बताऊंगा। देखिए, मुझे चाहे थोड़ा समय ज्यादा लगे, कोई कमेंट्स में कुछ भी मेरे को गाली गलौच लिखे, लेकिन मैं हर चीज को अच्छी तरह से समझाऊंगा, जिस तरह एक अध्यापक अपने स्टूडेंट को समझाता है। क्योंकि खाली बोलने से कुछ नहीं होगा, बोल दिया चल दिया, अगर कुछ पल्ले नहीं पड़ा तो क्या फायदा। हाँ, इसको बनाने की विधि, सबसे पहले जो शिलाजीत है उसके अंदर पानी डाल डाल के थोड़ा थोड़ा और आग के ऊपर, हल्की आंच के ऊपर आप गर्म करें। जब वो गाढ़ा हो जावे शिलाजीत, सबसे ज्यादा मात्रा शिलाजीत की है पैंतीस ग्राम। जब वो गाढ़ा हो जावे तो फिर उसके अंदर कस्तूरी, अंबर, केसर, अफीम ये मिला देवें। ये मिलाने के बाद फिर वो गाढ़ा हो जाए तो सबसे पहले नीचे, हाँ, सबसे पहले चार चीजें और जो बची हुई है, जैसे मकरध्वज, अकरकरा, कुचला, हाँ, ये ये इसके अंदर मिला देवें। और उसके बाद में तीन तीन रत्ती की गोलियां बनावें और फिर एक से दो गोली ये आप सुबह शाम दूध से ले। मैं इसको थोड़ा सरलीकरण कर देता हूं।
देखिए, सबसे पहले शिलाजीत, सबसे ज़्यादा मात्रा इसमें शिलाजीत की है, 35 ग्राम। इसको आप अच्छे बर्तन के अंदर मंद आंच के ऊपर थोड़ा थोड़ा पानी डाल देवें और गरम करते रहें। जब ये कुछ गाढ़ा हो जाए तो इसके बाद में सबसे पहले जब शिलाजीत गाढ़ा हो जाए आपका, तो सबसे पहले क्या करना है आपको ये मैं बताता हूं। कस्तूरी, अंबर, केसर, अफीम, ये मिला देवें आप। और हम आगे बढ़ते हैं। अब ये मिलाने के बाद जब फिर गाढ़ा हो जाए तो उसके बाद चार चीजें, ये मकर ध्वज, अकर करा और कुचला, ये सब उसके अंदर मिला देवें और तीन तीन रत्ती की गोलियां बना लेवें। और गोलियां बनाने के बाद जब ये सूख जाए तो शीशी के अंदर भर लें। और ये लिखते हैं संत कि शीशी को गेहूं की ढेर में अथवा गेहूं की बोरी में अथवा गेहूं के पीपे में दबा करके डेढ़ महीना रखें। अब मैं क्या करूं बताओ, नुस्खा तो नुस्खा है, अब इसके पीछे क्या रहस्य है ये तो ईश्वर जानता है। हाँ, ये दबा करके रखें और फिर उसको निकाल लेवें। और निकालने के बाद एक से दो गोली रात को सोते वक्त गाय के दूध से, मिश्री मिले हुए गाय के दूध से लें और उसके एक घंटे बाद सेक्स करें। आप वंडर करेंगे कि इसके मुकाबले नुस्खा नहीं है, नहीं है, नहीं है, लेकिन इसमें अब आप ये कहेंगे कि हम बना तो लेंगे, लेकिन डेढ़ महीना तक गेहूं के अंदर इसको रख करके और इंतजार कैसे करें। देखो, ये बात मेरे पास आएगी तो ये मेरे जहन में पहले से ही है, तो इसका मैं आपको सरल उपाय बताता हूं। आप एक गेहूं के पीपा जो होता है बीस किलो का, पंद्रह किलो का, उसके अंदर आप गेहूं भर दें और गेहूं भरने के बाद में उस पीपे के अंदर उस शीशी को नीचे ही नीचे दबा के रख दें गेहूं के बीच में, और उसके बाद उस पीपे को बंद कर दें। बंद करने के बाद आप ज्यादा से ज्यादा 21 दिन इसको रखें, इससे ज्यादा नहीं, बाकी 21 दिन आपको रखना होगा। उसके बाद निकाल के आप काम में लें। तो ये गोली बनेगी आपके जो भी बने एक से दो गोली खुराक लिखी है और डेढ़ रत्ती की गोली बनेगी और एक से दो गोली की खुराक लिखी है। पहले आप एक गोली लें, अगर आपका काम एक गोली से सफल हो तो ठीक है, नहीं तो आप दो गोली ले सकते हैं। और इसको <clears throat> रात के समय ही गाय के दूध से, मिश्री मिले हुए दूध से आप लें। इस प्रयोग को आप 21 दिन और 31 दिन, इससे अधिक नहीं। ये 45 साल की उम्र वालों के लिए और जिनकी आयु 45 साल से 70 साल है उनको इसका प्रयोग दो महीना करना होगा। और एक चीज का ध्यान रखें, जब अत्यधिक गर्मी हो, मई जून का महीना हो, पारा बहुत तेज हो, तो इस दवा का अगर आप सेवन करते हैं तो तरल यानी कि जो शीतल चीज होती है, जो शरीर को तरल शांति पहुंचाती है, तरबूज बहुत शांति पहुंचाता है, वो आने वाला है, तो तरबूज आप खाएं, शरबत रूह अफ़ज़ा आप लें और गाय के कच्चे दूध की सुबह ठंडाई लें, पोस्त दाना वगैरह ये घिस के, यानी कि आपके शरीर के अंदर इस दवा को आप जब प्रयोग करें तो शीतलता की जो भी खाने की पीने की चीज है, छाछ, दही, मट्ठा, इनका सेवन थोड़ा आप ध्यान में रख के करें, तब ये नुस्खा बिल्कुल कामयाब होगा। और जो इस नुस्खे को खा करके मांसाहार करेगा, बहुत ज्यादा नशा करेगा, तो शरीर के अंदर गर्मी बढ़ करके और उसको लाभ नहीं होगा। तो दोस्तों, मैंने आपको आज जो नुस्खा दिया है इसका नाम है शीघ्र पतन नाशक। एक और कंफ्यूज वाली बात जो है ये मैं और क्लियर कर देता हूं कि इसकी जो आप दो रत्ती की तक गोली बना सकते हैं, डेढ़ से दो रत्ती। दो रत्ती का मतलब दो गुंजा के बराबर। गुंजा चिरमी आपने देख रखी है, बस यही इसकी डोज है। आप इस नुस्खे को बनाइए और देखिए ये काफी महंगा है, मैं इसका कुछ भी नहीं कर सकता। जो बनाने की स्थिति में है वो बनाएं, लाभ उठाएं। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इस नुस्खे के क्या रिजल्ट आते हैं उससे मेरे को आप अवगत कराएं। और कोई चीज आपको पूछनी है तो सुबह छह बजे से आठ बजे मैं फोन पे रहता हूँ, एक बार पेशाब करने जाता हूँ। मैं आपको, मैं हर वीडियो के नीचे भी समय लिखता हूँ और बोल भी देता हूँ, तो आप उस समय फोन करके कोई चीज मेरे से पूछ सकते हैं। उसके अलावा व्हाट्सएप के अंदर भी पूछ सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप के अंदर जैसे आपने अभी कुछ पूछा तो आप चाहते हैं कि 10 मिनट के अंदर ही उसका जवाब मिले तो मैं कंप्यूटर नहीं मेरे भाई, मेरे को जब समय मिलेगा व्हाट्सएप देखने का, तभी मैं जवाब दूँगा। और आप उतावले इस तरह होते हैं जैसे रेलवे प्लेटफार्म पर खड़े गए, ट्रेन कब आएगी? ऐसा नहीं। अब व्हाट्सएप के अंदर जिनको जवाब चाहिए, उनको एक दिन का पेशेंस रखना पड़ेगा, ये मेरी गुजारिश है। आप स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें, वीडियो को सब्सक्राइब करें। Thanks.